Hello everyone, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ बेल स्लीव की कटिंग और stitching शेयर करने वाली हूँ और ये वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है हमारे व्यूवर्स के डिमांड पर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने समथिंग आधा मीटर कपड़ा लिया हुआ है जो कि मेरे पास बचा हुआ है और ये फैब्रिक जो है ये जॉर्जेट का है। इसका जो फ्लेयर है इसी कपड़े में ज़्यादा अच्छा आता है, जॉर्जेट शिफॉन में। तो यहाँ पर मैंने दो फोल्ड करके फैब्रिक रखा हुआ है बाजू के लिए। सबसे पहले सिंपल सी स्लीव्स बनाएंगे हम और देख सकते हैं आप ये दो लेयर से। अब मैं इसे इस तरीके से अगेन फोल्ड करूँगी। इसमें हम दोनों स्लीव्स बनाएंगे हमारी। अब मैंने इस तरीके से मेरी तरफ इसे पलट लिया है। अब ये फोर लेयर्स हो चुकी है और यहाँ पर हम स्लीव्स की लंबाई ले रहे हैं। तो देखिए बाजू की जो लंबाई है इसमें बेल हमारा मिक्स नहीं है, जो हम घेरा लगाएंगे ना स्लीव्स का वो मिक्स नहीं है। नॉर्मली मुझे कोहनी तक स्लीव्स चाहिए, उसके बाद मैं बेल ऐड करूँगी। तो मुझे साढ़े तेरह इंच तैयार चाहिए तो मैं यहाँ पर साढ़े चौदह लूँगी। एक इंच मैंने यहाँ पर ऐड किया है। और चौड़ाई में जो कपड़ा है मेरा थर्टी सिक्स चेस्ट का ब्लाउज़ है तो मैंने नाइन ही लिया है। इसमें फोर्थ पार्ट करके कुछ भी आपको इसमें ऐड नहीं करना है क्योंकि जॉर्जेट का कपड़ा होता है ना, और यहाँ पर आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है। नॉर्मली जो भी चेस्ट का फोर्थ पार्ट है इतना ही कपड़ा ले लीजिए। और यहाँ पर हम खुले भाग की तरफ इसमें शेप देंगे। तो थोड़ी सी स्लीव की लेंथ ज़्यादा है तो तीन से साढ़े तीन इंच पर आपको शेप देना है। अगर चेस्ट थोड़ा ज़्यादा है तो आपको साढ़े तीन तक देना है और नॉर्मल चेस्ट में तीन इंच पर निशान लगा देना है। और अब इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे और जो तीन साढ़े तीन इंच का निशान है वो आपको खुले भाग में लगाना है। और यहाँ पर मैंने एक शेप और लगा दिया है फ्रंट पार्ट के लिए। तो ये स्लीव्स जैसी नॉर्मल रहती है ऐसी ही मैंने बना दी है। अब यहाँ पर हम बॉटम की निशान लगाएंगे बाजू की गोलाई की। तो मेरा बॉटम जो है वो दस है, तो यहाँ पर मेरा आधा आता है पाँच इंच, तो मैंने इसमें डेढ़ इंच प्लस किया है तो मैंने साढ़े छः लिया है। जो भी बॉटम है उसका आधा कर दीजिए, उसमें डेढ़ इंच प्लस कर दीजिए। अब यहाँ से यहाँ हम लाइन बना देंगे। तो मैंने तिरछी लाइन बना दी है। अब लाइन बनाने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो बाजू की जो गोलाई है वो मेरी दस इंच थी तो मैंने पाँच इंच लिया, दस का आधा, और उसमें मैंने डेढ़ इंच प्लस किया। यहाँ पर हमें सेंटर में कट लगा देना है और इस तरीके से इसे भी कटिंग कर देंगे। अब कटिंग करने के बाद ये जो फ्रंट पार्ट की गोलाई है हमें इस दोनों स्लीव्स के एक एक हिस्से में देनी है। तो इस तरीके से खोल लेंगे और कटिंग कर लेंगे तो दोनों बाजू के एक एक हिस्से में ये कटिंग आ जाएगी हमारी। तो यहाँ पर हमारी नॉर्मल स्लीव्स की तरह स्लीव की कटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर हमें जो घेरा बनाना है बेल, उसके लिए मैंने कपड़ा लिया है। तो इसकी लंबाई चौड़ाई दोनों बराबर है पंद्रह पंद्रह इंच, और ये मेरा डबल फोल्ड में रखा हुआ है कपड़े की दो लेयर से। दोनों स्लीव्स के लिए बेल बनाएंगे हम यहाँ पर। आपके पास ज़्यादा कपड़ा हो तो ले लीजिएगा और ज़्यादा सुंदर लगेगी। मेरे पास कपड़ा कम है इसीलिए मैंने कम लिया। अब वापस मैंने इसे फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। देखिए पहला मेरा दो फोल्ड था तो मैंने वापस फोल्ड किया। हम इसमें से दोनों स्लीव बनाएंगे। अब हम इसमें एक और बार फोल्ड कर देंगे तो इस तरीके से ये हमारा एट फोल्ड हो चुका है, देख सकते हैं आप।
देखिए चार फोल्ड ये रह गया, चार फोल्ड ये हो गया, है ना। तो इस तरीके से फोल्ड हो गया। अब हमें नॉर्मल जो हमने स्लीव्स बनाई थी उसमें जो मार्जिन का निशान है ना, वहाँ पर सिलाई लगा लेनी है, या फिर फ़िलहाल आप मोड़ लीजिए इस तरीके से। जो हमारा बाजू की गोलाई का निशान है ना, वहाँ पे मोड़ लिया है और इसे एक बार और मैंने फोल्ड कर लिया है, जिसे वीडियो में बताया है ना, ऐसे ही करना है आपको। और अब इसका जो बंद भाग है, ध्यान रखना, ये देखिए बंद भाग का कोना है ना, इस भाग की तरफ आपको ये जो हमने मोड़ा है ना, इसे इस तरीके से रखना है। और ध्यान रखना कि आपको एग्जैक्ट से भी थोड़ा सा ये जो बाजू का गोलाई है ना, इसे और थोड़ा सा बाहर की तरफ लेना है बिल्कुल। और आपकी बाजू का जो कपड़ा है थोड़ा सा बाहर भी निकल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, पर ये जो रुमाल टाइप हमने कपड़ा रखा है ना, इसके अंदर नहीं होनी चाहिए हमारी फोल्ड बाजू, ठीक है। तो थोड़ा सा मैंने और बाहर निकाल दिया है और इस तरीके से चौक का निशान लेंगे, क्योंकि हम गोलाई देंगे ना तो थोड़ा सा और कपड़ा जाएगा। तो देखिए इस तरीके से मैंने निशान ले लिया है रख कर बिल्कुल। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी गोलाई दे देंगे इस तरीके से, तो मैंने गोलाई दे दी है। अब गोलाई देने के बाद में हमें हमारी बेल की लंबाई देखनी है। तो देखिए मेरा कपड़ा साढ़े पाँच है एक साइड से, तो मैं सभी तरफ से साढ़े पाँच साढ़े पाँच लेकर निशान लगा दूंगी। अब जब आपने ऊपर गोलाई ली तो आपको बहुत ध्यान रखना है, एग्जैक्ट आपकी स्लीव्स को रखना है और इस तरीके से ले लेना है। यहाँ पर हम पूरा गोलाई बना देंगे। एग्जैक्ट स्लीव को इसलिए लेना है ताकि यहाँ पर अगर सर्कल बड़ा हो जाएगा तो फिर आपका जो स्लीव है उसका शेप परफेक्ट नहीं आएगा बेल का। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर ली है और यहाँ भी देखिए थोड़ा जॉर्जेट का कपड़ा है तो इधर उधर खिसक रहा है ये, तो यहाँ पर भी मैं कटिंग कर लूँगी इसकी पूरी। और बेल का मेज़रमेंट आपके पास अगर ज़्यादा बड़ा कपड़ा है तो आप ले लीजिएगा, मेरे पास कपड़ा कम है इसीलिए मैंने इतना ही लिया है। बड़े कपड़े में इसका लुक और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारी दोनों स्लीव्स के लिए कटिंग होकर आ गई है, फुल अम्ब्रेला में है ये। ये देखिए अब हम इसमें से एक सर्कल अलग हटा देंगे और यहाँ पर इसमें राउंड में आपको या तो पीको कर लेना है या सिलाई लगा लेना है, जैसा भी आपके पास अवेलेबल हो इस तरीके से आप कर लीजिएगा। अब यहाँ पर भी आपको सिलाई लगा लेना है। देखिए जो जो मार्जिन का निशान है ना, स्लीव्स में भी सिलाई लगा लीजिएगा आप। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, देख सकते हैं आप, पीको कर लिया है पूरा। आप चाहे तो सिलाई भी लगा सकते हैं। और इधर स्लीव्स में भी मैंने फिटिंग लगा दी है। अब आपको बेल का कपड़ा ले लेना है, जो हमने बेल बनाई है ना, ये देखिए। और यहाँ पर ये हमारी सीधी साइड है, है ना, और इसकी भी सीधी साइड को इस तरीके से अंदर रख देंगे और दोनों को इस तरीके से मिला लेंगे और सिलाई लगा देंगे, ठीक है। दोनों राइट साइड अंदर रख दी है और रॉन्ग साइड बाहर रखकर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और ये बेल की लंबाई थोड़ी सी कम है इसलिए इतना अच्छा लुक नहीं दे रही है। आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो आप लंबाई ज़्यादा रखिएगा। तो इस तरीके से हमारी बेल बन गई है। अब यहाँ पर इसे ऊपर की तरफ हम ब्लाउज़ में जॉइन करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देख सकते हैं हमारी दोनों बेल स्लीव्स बन चुकी है और बहुत ही अच्छा लगता है पहनने के बाद। तो मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।